हेलो फ्रेंड्स, रॉबिन हुड नाम जितना रहस्यमयी काम उतना ही रोमांचक। ब्रिटिश किंवदंतियों की मानिए तो रॉबिन हुड वो होता है जो अमीरों को लूटकर उनका धन गरीबों में बांट देता है। मध्य प्रदेश की धरती ने भी एक रॉबिन हुड को जन्म दिया, जिनको इतिहास पहला भील क्रांतिकारी के नाम से जानता है। नाम है इनका जननायक Tantya Bhil. कई गजेटियर में इनका नाम टंडरा भी लिखा हुआ है। गरीबों की मदद करना और अमीरों को लूटना, अमीरों को लूटकर उनका धन गरीबों में बांट देना, इस वजह से गरीब और आदिवासी इनको मसीहा कहते थे। आज हम लोग बात करने वाले हैं Tantya Bhil की। मैं हूं NIDHISHRI ACADEMY से आशीष, और आज हम लोग बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। बहुत ही छोटा सा लेक्चर होने वाला है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है MPPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से, मध्य प्रदेश के पॉइंट ऑफ व्यू से। Tantya Bhil मध्य प्रदेश के पहले भील क्रांतिकारी। इनके बारे में सवाल पूछा जा सकता है, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, मेंस में तीन या पाँच नंबर के सवालों में पूछा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं, इनके बारे में कुछ चीज़ें जानते हैं। बीस अक्टूबर अठारह सौ बयालीस में खंडवा जिले के पंधाना तहसील में भाऊ सिंह भील के घर टंट्या का जन्म हुआ। टंट्या का जीवन बहुत सीधा सरल चल रहा था। इनके पिताजी भाऊ सिंह भील एक काश्तकार थे। काश्तकार मतलब क्या होता है कि ज़मींदार की ज़मीन और खेती आप कर रहे हैं, ज़मीन ज़मींदार की है और मजदूरी आप कर रहे हैं, इसको कहते हैं काश्तकारी। Tantya Bhil का जीवन बेहद सरल और सीधा सिंपल था, पर उनके जीवन में कितने उतार चढ़ाव आने वाले हैं वो उससे अनभिज्ञ थे। इनके पिता भाऊ सिंह भील की मृत्यु के बाद Tantya Bhil की ज़मीन उचित पैदावार ना होने पर और निर्धारित टैक्स ना देने पर छीन ली गई। ज़मीन छिन जाने पर जब टंट्या ने ज़मींदार से विरोध किया तो उन्हें पुलिस के साथ साठ-गांठ करके जेल भिजवा दिया गया। अब जेल से छूटकर आए तो जाते कहाँ, ज़मीन तो थी नहीं, तो चले गए एक पास के ही गांव में। गांव का नाम था पोखर। वहां अपने पिता के दोस्त शिवा काका, जो कभी टंट्या के पिताजी के साथ ही काश्तकारी करते थे, उनकी ज़मीन में काम करने लगे। पर वहां जब उस ज़मीन में टंट्या ने अपने अपने हिस्से की बात की, क्योंकि वो ज़मीन जो है शेयर्ड थी between his father and Shiva Kaka, तो जब टंट्या ने अपने हिस्से की बात की तो स्थानीय पटवारियों के साथ मिलकर शिवा काका ने टंट्या को फिर जेल भिजवा दिया। अब जब दोबारा जेल गए Tantya Bhil, तो जेल बहुत समय तक उनको रोक नहीं पाई। उन्होंने जेल ब्रेक किया और वो आ गए जंगलों में, और जंगलों में छिपे हुए अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों को अपने साथ जोड़ने लग गए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद बहुत सारे क्रांतिकारी जंगलों में शरण ले लिए थे।
तो Tantya Bhil जंगलों में गए, उन क्रांतिकारियों को अपने साथ मिलाया। अब उनका एक ही एम था, उन जमींदारों और साहूकारों को लूटना जो ब्रिटिश राज की कठपुतली थे। टंट्या जंगलों में आ चुके थे और अपने गिरोह में बेहतरीन दबंग क्रांतिकारियों को उन्होंने हिस्सेदारी में रखा, जैसे बिजनिया, महादेव शैली, काल बाबा, ऐसे ही ज़बरदस्त क्रांतियों का एक गुट बनाया, एक गिरोह बनाया। Now Tantya started looting zamindar and sahukars and redistributing their wealth to poor. तो ब्रिटिशर्स इनको इंडियन रॉबिन हुड कहने लगे। यहाँ से इनका नाम पड़ा इंडियन रॉबिन हुड। ऐसा माना जाता है कि टंट्या गोरिल्ला वॉर में काफ़ी दक्ष थे। गोरिल्ला वॉर मतलब होता है छुप छुपा के हमला करना और पलक झपकते ही गायब हो जाना। ऐसा माना जाता था कि Tantya Bhil अगर जंगल में है तो चुटकियों में सदृश हो सकता है और चुटकी बजाते ही अदृश्य। जनश्रुतियों की हम लोग माने, जो कहा सुनी बातें हैं, जो Nimar अंचल में जो कहावतें प्रचलित हैं, उनके बारे उनकी अगर हम लोग माने तो टंट्या जंगल पुत्र थे और पशु पक्षियों की भाषा भी जानते थे। उन्हें पशु पक्षियों की भाषा भी आती थी, अगर जनश्रुतियों की पे हम लोग यकीन करें तो। देखिए, इसका अर्थ यह है कि जंगल के चप्पे चप्पे से वाकिफ थे, जंगल के कोने कोने की इनको खबर थी। टंट्या ने 1878 से लेकर 1886 तक Nimar क्षेत्र तथा लगे हुए होलकरी क्षेत्र में लगभग 400 डाके डाले, पर कभी पकड़े नहीं गए। उस समय होलकर क्षेत्र के जो रूलर होते थे वो थे तुकोजी राव होलकर द्वितीय। वो भी बेहद परेशान हो चुके थे। तुकोजी राव होलकर द्वितीय के ही कहने पर 1879 में एक तंत्या पुलिस ब्रिगेड बनी, एक खास पुलिस का ग्रुप बना जो Tantya Bhil को ही पकड़ सकता है। और ऐसा माना जाता है कि टंट्या के पास डॉपल गैंगर्स यानी कि हम शक्लों की फौज थी। बहुत सारे लोग थे जो टंट्या की तरह ही दिखते थे, उसी तरह उनकी काया थी, पतले दुबले थे, टंट्या जैसा ही गेटअप रहता था उनका। पाँच छः हम शक्लों की फौज थी। And they use to loot five six places simultaneously. पाँच छः जगहों पे एक साथ डाका डाल देते थे। तो पता कर पाना बहुत मुश्किल होता था कि असली वाला कौन है। ठीक है, तो गोरिल्ला वॉर और ऑर्गेनाइज तरीके से, जिसको कहते हैं ना, ऑर्गेनाइज तरीके से काम को करना, ये Tantya Bhil का गिरोह करता था। रैंडमली ये कोई काम नहीं कर रहे थे कि रैंडम जाके किसी ज़मींदार को मार दिया या ज़मींदार को लूट लिया। पूरे दिमाग के साथ, पूरे गिरोह के साथ ये काम कर रहे थे। अब अंग्रेजों को पता नहीं चल पाता था कि भाई पकड़ना किसको है। 1879 में तांट्या पुलिस ब्रिगेड तो बन गई, बट Tantya Bhil पकड़े नहीं गए। बात आ गई 1888 में।
Tantya Bhil के ही गिरोह में एक गणपत राजपूत नाम का बंदा था, जो इनका बड़ा विश्वसनीय सिपह सालार था। और विश्वास इतना ज़्यादा था कि गणपत राजपूत की पत्नी से Tantya Bhil राखी बंधवाते थे। गणपत राजपूत की पत्नी इनकी राखी सिस्टर थी। एक बार ये रक्षाबंधन के दिन राखी बंधवाने गए, गणपत राजपूत पुलिस के साथ मिल गया और Tantya Mama के बारे में बता दिया। Tantya Mama को अरेस्ट कर लिया गया। अपने ही गिरोह के गद्दार की वजह से ये अरेस्ट हो गए। 26 सितंबर अठारह सौ नवासी को ये जबलपुर के डीसी के सामने पेश किए गए। जबलपुर के डिप्टी कमिश्नर के सामने इनको पेश किया गया और डिप्टी कमिश्नर ने इनको 4 दिसंबर अठारह सौ नवासी को फांसी की सज़ा दे दी। इनको फांसी हो गई। इनकी लाश को खंडवा नहीं ले जाया गया। क्यों? क्योंकि खंडवा अगर ले जाते तो बहुत उत्पात हो जाता, बहुत ज़्यादा विद्रोह हो जाता। इनकी लाश पाताल पानी में ही फेंक दी गई और पाताल पानी ही इनका आज की डेट में स्मारक है। 1878 से अठारह सौ नवासी तक ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट सशस्त्र संघर्ष करने वाले Tantya Bhil को मध्य प्रदेश सरकार ने भी रिकॉग्नाइज किया। पाताल पानी रेलवे स्टेशन, पाताल पानी एक जगह है इंदौर में, पाताल पानी रेलवे स्टेशन और पाताल पानी बस स्टैंड का नाम चेंज करके Tantya Bhil रेलवे स्टेशन रख दिया गया है। तो ये थी Tantya Bhil की पूरी कहानी। एक सामान्य सा आदिवासी किसान किस तरीके से इंडिया का रॉबिन हुड बनता है। न्यूयॉर्क टाइम्स में इनका एक लेख निकला था जब इनको फांसी हुई थी कि इंडियन रॉबिन हुड को फांसी पे चढ़ाया गया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने इनको रिकॉग्नाइज किया। एक छोटे से जगह के छोटे से किसान की बड़ी कहानी है ये। मुझे लगता है आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया होगा। छोटी-छोटी बातें हैं, आपके जानने के लिए ज़रूरी हैं, exam point of view से भी ज़रूरी है, मध्य प्रदेश को समझने के लिए भी ज़रूरी है।